हाई एवरिवन अब बात करने वाले हैं कि windows operating system के अंदर php को कि इस तरीके से install and use कर सकते हैं देखो वैसे तो बहुत सारे तरीके होते हैं जिनकी help से आप लोग php को windows या फिर किसी भी operating system के अंदर install कर सकते हो बट हम लोग यहाँ पर सबसे simple वाला तरीका यूज़ करने वाले हैं which is zamp software अब यह क्या होता है यह complete package होता है जिसके अंदर php और इसके supporting software available होते हैं जैसे आप लोग zamp को download करके install करोगे php और supporting software होते हैं जैसे कि Apache यह क्या होता है एक server होता है जिसके उपर php run करता है ठीक है यह local server बना देता है और php उसको पर RAM से काम करती है download करना है इसको install करना यह free of cost होता है और बहुत easily आप इसको download and install कर सकते हो फिर हम लोग Apache server को start करेंगे ताकि php के code को अराम से run कर पाएं फिर हम लोग एक folder बनाएंगे php को run करने के लिए और एक file भी बनाएंगे उस file को हम लोग execute करके देखेंगे चेक करेंगे properly काम कर रही है के नहीं कर रही है इससे आपको यही बता चल जाएगा आपको बहुत सारे options दिखेंगे पहली बात हो यह अपने आप ही detect कर लेता है कि आप कौन सा operating system यूज़ कर रहे हो तो इसने Windows का दिखा दिया अगर Mac Linux यूज़ कर रहे होते तो आपको चायद वह वाला option पहले दिखता या फिर आप लोग थोड़ा सा नीचे scroll down भी कर सकते हो right so मैं यहाँ पे जो सबसे latest version है 8.2.4 इसको download कर लेता हूँ जैसे मैं यहाँ पे click करूँगा download के उपर यह download होना start हो जाएगा अगर किसी वज़य से नहीं होता तो यहाँ पे click here पे कर सकते हो यह definitely download होना start हो जाएगा right so all right so यहाँ पे आप देख सकते हो कि यह download start हो चुका है मैं इसको अभी के लिए एक बार stop कर देता हूँ because मैंने already install करते हो same उसी तरीके से इसको भी आप लोग install कर सकते हो इसके अंदरा पर कोई problem नहीं आने वाली तो अगर हम लोग इसको minimize करके देखते हैं तो इसके installation यह आप देख सकते हो यह एक important warning आती है अगर आप चाहो तो इसको ignore कर सकते हो यह just कुछ permissions और से related है then आप लोग simply next click करोगे यहाँ पर इतनी सारी चीजें है जो इसके साथ download होगी so initially अगर आप बिगनोर हो तो इनको छेडने की जरूरत नहीं है directly आप install कर सकते हो because इतना कुछ बहुत बड़ा slow नहीं करने वाला आपके system को ज़्यादा है then यह पूझेगा आपसे कौन से folder में इसको install करना चाहते है c drive and zamka folder that's okay then हम लोग next पे click करेंगे और यह कह रहा है कि अच्छा यह folder empty नहीं है maybe यह folder पहले से बना होगा so मैं यहाँ पे इसको empty कर देता हूँ folder को right एक बार के लिए अगर आपके system में already empty है तो यह created नहीं है तो यह वाली जो warning थी आपको नहीं मिलेगी then just click next language select करने के लिए बोलेगा और जो आपको बताएगा कि ठीक है setup is ready to being installed next पे क्लिक करो और यह installation आपकी start हो जाएगी then यह again आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ से एक और इसने zamp का folder बना दिया और यहाँ पे installation start कर देगा all right so zamp का setup complete हो गया है मैं इसको finish कर रहा हूँ यहाँ पे और अगर अगर अब आपको यह चेक करना है कि zamp install हुआ है कि नहीं हुआ तो simply वैसे तो अपने आप जैम का setup आ जाएगा otherwise यहाँ पे अगर आप simply लिखोगे ना zamp तो आपको यहाँ पे भी zamp आपके installed software के अंदर दिख जाएगा इसको start पे क्लिक करता हूँ अब start क्या करेंगे जब apache start करेंगे तो हमारा अपाचे server start हो जाएगा अपाचे भी start कर दिया हम लोगोंने और सो हमारे जो यह first three four steps है ना यह वाले complete हो चुके है अब हम लोग बात करने वालें कि folder कैसे बनाएंगे और file कैसे बनाएंगे फाइल और folder आपको बनाने कहा है यह बहुत important है ऐसा नहीं है कि आप कहीं पे भी files and folders बना सकते हो जैंप वाले folder के अंदर जाओ और यहां पे और folder मिलेगा आपको stdocs के नाम से इसके अंदर जाना और यहां पे आप लोग कोई भी folder बना सकते हो अभी के लिए मैं एक folder बना रहा हूं यहां पे test के नाम से कुछ भी आप बना सकते हो इसके अंदर हम लोग एक file बनाएंगे अब file आप किसी code editor के अंदर बनाओगे हम लोग vs code editor यूज करेंगे इस series के अंदर अभी के लिए मैं यहां पे terminal open कर रहा हूं और इसको open कर रहा हूं इस वाले folder को vs code के अंदर code. लगाने से वह वाला folder vs code के अंदर open हो जाएगा अगर आपके पास vs code installed है तो अगर installed नहीं है तो यह command का आप नहीं करेगी आप इस folder को manually किसी editor के अंदर open कर लेना ठीक है अब मैं क्या करता हूं यहां पे एक file बनाता हूं अगर इन file का नाम आप चाहो तो कुछ भी रख सकते हो मैं यहां पे file का नाम रख रहा हूं index.js index.php मैं actually js के साथ भी काम करता हूं तो इसलिए just कभी-कभी बोल देता हूं मैं यहां पे लिखने वाला हूं index.php और अब इसको चेक करने के लिए प्रोग्राम लिखेंगे मैं यहां पे 10 प्लस 10 लिख रहा हूं और इसका output मुझे 20 मिलना चाहिए simply right ओके और यह एको बगर आने दिखना चाहिए बस 20 मुझे इसका output दिखना चाहिए अब मैं यहां पे आता हूं और यहां पे simply लिखूँगा localhost के अंदर यहां पे test लिखूँगा जो भी मैंने folder का नाम रखा था और यहां पे 20 देख सकते हो index.php यह उपन करोगे तो भी दिख जाएगा अधरवाइस आपको directly index.php वाली जो फाइल होती है अपने आप